हेलो नमस्कार, जय हिंद प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का cop-pravesh यूट्यूब चैनल में। आज के वीडियो में हम Rajasthan High Court भर्ती के बारे में बात करेंगे। तो क्या कौन सी भर्ती है उसके बारे में देखते हैं हम। Rajasthan High Court में junior personal assistant in Hindi इसकी वैकेंसी निकली हुई है। संपूर्ण जानकारी हम वीडियो के माध्यम से देखेंगे। वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक बन रहे हैं, तो चलिए देखते हैं आगे की जानकारी। सबसे पहले हम बात करेंगे इंपॉर्टेंट डेट्स, यानी कि फॉर्म कब से भरना चालू होंगे, लास्ट डेट कब रहने वाली है, एग्जाम फीस और ये सब कब होने वाले हैं। वहीं बात करते हैं हम एप्लीकेशन फॉर्म, यानी कि फॉर्म भरना जो है हमारे नौ दो दो हज़ार चौबीस से, यानी कि नौ दो दो हज़ार चौबीस से जो है फॉर्म भरना चालू हो जाएंगे। साथ ही लास्ट डेट जो रहने वाली है वो नौ तीन दो हज़ार चौबीस जो है लास्ट डेट रहने वाली, ठीक। वहीं जो है आप फीस कब तक जमा कर सकते हैं, तो वो दस तीन दो हज़ार चौबीस तक जो है वो फीस जमा कर सकते हैं। सबसे पहले एक, एक बात आपको बता दें दोस्तों कि आप लास्ट डेट का इंतजार ना करें कि नौ तीन दो हज़ार चौबीस तक हम फॉर्म भर देंगे। आप फॉर्म को लास्ट डेट से पहले ही फॉर्म भर दें, जिससे कि आपको बाद में समस्याओं का सामना न करना पड़े या साइट नहीं चलती है, बहुत सारे इशू बनते हैं। तो इससे अच्छा है कि आप जो है लास्ट डेट से पहले फॉर्म को भर दें। चलिए आगे देखते हैं फीस क्या रहने वाली है। जनरल और अदर स्टेट वालों के लिए जो है वो सात सौ पचास रुपये फीस रहने वाली है। ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए जो है वो छः सौ रुपये फीस रहने वाली है। वहीं एससी, एसटी और पीएचई इनके लिए जो है वो साढ़े चार सौ रुपये फीस रहने वाली है। आप फीस जो है किसी भी माध्यम से जमा करते हैं कर सकते हैं, debit card, credit card, net banking, इन सब के माध्यम से, ठीक है। चलिए अब बात कर लेते हैं हम कि एज जो है वो कितनी रहने वाली है। तो मिनिमम एज जो है वो अठारह वर्ष रहने वाली है, अधिकतम एज जो है वो चालीस वर्ष रहने वाली है, ठीक है दोस्तों। वहीं जो है एक एक दो हज़ार पच्चीस तक आपकी जो है एज लिमिट काउंट होने वाली है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, बात करते हैं कि टोटल नंबर ऑफ पोस्ट हमारे तीस है। तो इसमें बात करेंगे कि junior personal assistant in Hindi, इसमें टोटल पोस्ट जो है वो तीस है। इसके लिए क्या एलिजिबिलिटी रहने वाली है, तो bachelor degree in any stream from any recognised university in India, जो है कि किसी भी यूनिवर्सिटी जो है आपकी यूनिवर्सिटी यूनिवर्सिटी से जो आपके पास में बैचलर डिग्री होना चाहिए। चलिए देखते हैं आगे की जानकारी। वहीं कैटेगरी वाइज पोस्ट के बारे में जानकारी ले लेते हैं। तो जनरल की जो है वो तेरह पोस्ट रहने वाली है, ओबीसी की छह पोस्टें हैं, एमबीसी की एक पोस्ट है और ईडब्ल्यूएस की तीन पोस्ट है, एससी की चार पोस्ट है, एसटी की तीन है। तो टोटल नंबर ऑफ पोस्ट कितनी है, तो तीस जो है टोटल नंबर पोस्ट है, ठीक है दोस्तों। चलिए आगे बात कर लेते हैं हम किस टाइप से इसमें टेस्ट होगा आपका। तो मोड ऑफ सिलेक्शन रहेगा, तो इसमें जो है Hindi Hindi shall consist of Hindi short hand test, ठीक है, कंप्यूटर टेस्ट। तो क्या रहने वाला है, dictation of passage of Hindi short hand test जो है वो कि आठ मिनट का होगा आपका। इसमें आपको सत्तर वर्ड पर मिनट जो है आपकी स्पीड रहने वाली, ठीक है। वहीं सेकंड में क्या हुआ, ट्रांसक्रिप्शन and any transcription and typing of detected passage in Hindi on computer. ठीक, तो ये सत्तर मिनट का रहने वाला है। साथ ही जो है टोटल इन दोनों के सौ नंबर रहने वाले हैं। ठीक है, वहीं बात करते हैं computer test speed and efficiency में जो है आपको यहाँ पे स्पीड टेस्ट में जो है दस मिनट का समय मिलेगा, टोटल पचास नंबर मिलने वाले हैं, यानी पचास मार्क्स का रहेगा। वहीं जो है कि आपको ex serviceman, S C, S T, P W इनके लिए जो बीस नंबर लाने जरूरी हैं। वहीं जो है कि मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स जो है वो बीस रहने वाला है। वहीं minimum qualifying marks for all others उनके लिए जो है वो ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव जो है ये रहने वाला है। दोस्तों अगर आपको जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। official link वेबसाइट की हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बॉक्स में दे देंगे, जहां से आप अधिक जानकारी देख सकते हैं।